पंजाब के चीफ मिनिस्टर के बारे में कहा, उन, उनको कहा कि भगवंत मान जी, पंजाब को रिमोट कंट्रोल से नहीं चलने दीजिए। यह मैंने मामूली बात नहीं कही है। सबसे पहले मैं आपको, मैं पंजाब के चीफ मिनिस्टर से कहना चाहता हूं कि आप मेरे साथ लोकसभा में बैठे थे, आप में और अरविंद केजरीवाल जी में बहुत फर्क है। आपकी मैं रिस्पेक्ट करता हूं, मैं कांग्रेस पार्टी के स्टेट से कह रहा हूं, मगर पंजाब को दिल्ली से नहीं चलाना जाना चाहिए। मैं आपको बताता हूं मैं क्यों कह रहा हूं। एक कार्यकर्ता है, सड़क पे मेरे साथ चल रहे थे, मैंने उनसे पूछा क्या हो रहा है? कुछ नहीं हो रहा। मैंने कहा ठीक है, कांग्रेस पार्टी का है, मैं किसी और से चेक करता हूं। सड़क पे साइड पे किसान मिले, पहले मैंने उन्हों, उनसे खेती के बारे में पूछा, फिर मैंने पूछा भैया बताइए ये आम आदमी पार्टी की नई सरकार आई है, इसने क्या किया? नहीं, उसका, उसका जवाब था कि ये रिमोट कंट्रोल सरकार है। मुझे अच्छा नहीं लगा। आम आदमी पार्टी से कांग्रेस पार्टी पंजाब में लड़ेगी, हम आपको हराएंगे, वो अलग बात है, वो अलग बात है। मगर अगर ये किसान कहे रिमोट कंट्रोल सरकार है और मैं पूछूं रिमोट कंट्रोल मतलब, और वो कहे राघव चड्ढा मतलब आरसी, तो ये सही बात नहीं है। यहां पे कांग्रेस पार्टी के नेता खड़े हैं, बैठे हैं, गुजरात में आपका पैसा गुजरात के चुनाव में इस्तेमाल किया जाए, गुजरात में एडवर्टाइजमेंट्स दी जाए आपके पैसे से, ये सही नहीं है, ये गलत है। ये पंजाब के लोगों का पैसा है। और मैं फिर से कहता हूं कि भगवंत मान जी मुझे अच्छे लगते हैं, मगर पंजाब को पंजाब से चलाना चाहिए।